नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। भारत सरकार के द्वारा जो है नया पोर्टल की शुरुआत किया गया है, जिसके माध्यम से घर बैठे अगर आप जन्म प्रमाण पत्र के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उसके लिए आवेदन कर सकते हैं और साथ ही साथ मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले मैंने जो है जन्म प्रमाण पत्र का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो कैसे भरना है वो वाला वीडियो दिया था, जिसमें काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा कि इसका जो मृत्यु प्रमाण पत्र ऑनलाइन करने का जो प्रोसीजर है उसके बारे में एक वीडियो बना दीजिए। तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने जा रहे हैं कि मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए किस तरह से जो है ऑनलाइन फॉर्म आप भर सकते हैं, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट देने होते हैं और किस तरह से आपका जो डॉक्यूमेंट है वो अप्रूव होता है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको D C dot C R S O R G I dot G O V dot in का ऑफिशियल पोर्टल पे आना होगा। इसका लिंक हमने नीचे दे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से भी क्लिक करके आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले लॉगिन के बटन पे आपको क्लिक करके जनरल पब्लिक के बटन पर क्लिक करना होगा, ठीक है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला जो पेज है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। हालांकि साइट थोड़ा स्लो काम कर रहा है इसलिए यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल रहा है। इसको हम दूसरे टैब में खोल के देखते हैं। कई बार जो है प्रॉब्लम भी करता है, ठीक है। कई बार जो है अलग किसी टैब में नहीं खुलता है, तो आप इस तरह से भी खोल सकते हैं। ये भी आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया। यहाँ पे आपको जो है साइन अप करना होता है, जैसे कि जो भी अपना जनरल इन्फॉर्मेशन होता है, कोई भी अपने नाम से साइन अप कर सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। नाम लिखेंगे, ठीक है, उसके बाद अपना सेक्स बताएंगे और डेट ऑफ बर्थ बताकर यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करके अपना जो इन्फॉर्मेशन है उसको डालकर अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी जो है रजिस्ट्रेशन किया था, जब बर्थ सर्टिफिकेट का जो वीडियो है वो बनाया था, तो वीडियो नहीं देखे हैं तो आई बटन में ही जाकर देख लीजिएगा, उसमें बताया था कि किस तरह से आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसका लिंक हमने नीचे दे दिया हुआ है। यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे तो अपना जो भी मोबाइल नंबर है जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते समय दिया हुआ है उस नंबर को डालेंगे, कैप्चा को फिल करेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। अब आपका जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पे दिखा रहा है ना, उस पर एक ओ टी पी गया हुआ है, ओ टी पी डालेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से अगर इनवैलिड आप डालेंगे तो नहीं हो पाएगा, तो यहाँ पे सही डाल के ही आपको लॉगिन करना है। तो जैसे ही लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पे अपना जो बर्थ वाला काम है वो कर सकते हैं। जैसे कि आ, किसी का भी बर्थ हुआ है और उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, चाहे उनका उम्र कितना भी है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए हमने अलग वीडियो बनाया है, वो वीडियो को चेकआउट कर लीजिए। इस वीडियो में डेथ के हम रजिस्ट्रेशन करने का जो है जानकारी आपको देने जा रहे हैं। तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे जो भी डेथ रजिस्टर है उसको सर्च भी कर सकते हैं और साथ ही साथ किसी का मृत्यु हो गया है तो उसका जो death certificate है बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करके उसका जो फॉर्म है यहाँ पे भर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आपको भरना है। सबसे पहले तो अपना जो भी स्टेट है वो बताना है कि आप जो है किस स्टेट से आते हैं।
फिर यहाँ पे जो भी सामान्य सूचना होता है, जैसे कि अपना जो भी आप फॉर्मेट है इंग्लिश में या फिर हिंदी में देखना चाहते हैं तो आप हिंदी इंग्लिश कर सकते हैं या फिर इंग्लिश हिंदी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद कब आप रिपोर्ट कर रहे हैं, ऑटोमेटिकली जो आपका डेट है यहाँ पे ले लेता है, आपको खुद से डालने की आवश्यकता नहीं होती है। यहाँ पे जो मृतक की जानकारी होती है वो आपको फिलअप करना होता है कि उनका जो मृत्यु का तिथि है वो क्या है, ठीक है। तो जो भी डेट होगा आप यहाँ पे उसको मेंशन कर देना, फिर उसको यहाँ पे कंफर्म भी आपको कर देना है। देखिए थोड़ा सा भी मिसमैच करिएगा तो यहाँ पे प्रॉब्लम करेगा, तो इस तरह से सही आपको कंफर्म भी करना है। उसके बाद मृत्यु का कारण बता देंगे, और मृत्यु का समय, सॉरी कारण नहीं, मृत्यु का समय आपको बताना है कि उनका जो मृत्यु है वो कब हुआ, ठीक है, इस तरह से बता देंगे। फिर उनका जेंडर बताएंगे कि वो मेल हैं या फिर फीमेल हैं, तो जो भी कंडीशन है बताएंगे। फिर उनका जन्म का तिथि भी आपको बताना होगा, तो उनके आधार कार्ड पे देख लीजिएगा, जो भी उनका डेट ऑफ बर्थ होगा वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे उनका उम्र जो है ऑटोमेटिकली आ जाएगा और मंथ भी और डे भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उनका जो घंटा है वो बता सकते हैं और कितने घंटे। उसके बाद यहाँ पे first name, middle name, last name उनका लिखेंगे। जैसे कि मान लीजिए किसी का नाम है राम, ठीक है, तो राम लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हिंदी में जो है राम टाइप हो जाता है। लेकिन कई बार कुछ प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे जो है कीबोर्ड दिया गया है हिंदी वाला और यहाँ पे इंग्लिश वाला, तो इसकी मदद से आप अपना सुधार भी कर सकते हैं। तो उस तरह से नाम लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे मृतक के नाम की पुष्टि आपको फिर दोबारा करना होगा, जो भी अपने नाम लिखा हुआ है ना उसको रिकन्फर्म करवाना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उनका आधार कार्ड नंबर है तो इसका सिलेक्शन करके आधार कार्ड नंबर देंगे। अगर उनका आधार कार्ड नहीं है तो ये I D number भी आप दे सकते हैं, बट आधार कार्ड तो होगा ही होगा, तो ये जानकारी आपको देना है। उसके बाद उनके जो मदर का इन्फॉर्मेशन है जिनका मृत्यु हुआ है वो जानकारी आपको भरना है, उनका first name, middle name, last name क्या है, यहाँ पे हिंदी में भी टाइप हो जाएगा। उसके बाद उनका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आधार नंबर नहीं है छोड़ सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है। बाकी यहाँ पे फादर का इन्फॉर्मेशन देना होगा उनके कि उनका first name, middle name, last name क्या है, और यहाँ पे हिंदी में हो जाएगा। और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आधार नंबर नहीं है तो इसको भी छोड़ सकते हैं, लेकिन हाँ फादर का नेम और मदर का नेम कम से कम ज़रूर फिलअप कर दीजिएगा। उसके बाद उनका स्थिति बताएंगे कि उनका शादी हुआ था या फिर नहीं हुआ था, तो हुआ था तो मैरिड बताएंगे। तो मृतक के पति या फिर पत्नी की जानकारी आपको देना होगा। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई कोई पुरुष है तो उनकी पत्नी की और कोई महिला है तो उनके पति की जानकारी यहाँ पे आप दे सकते हैं, यानी कि जीवन साथी का नाम आपको लिखना होगा। अगर वो अनमैरिड ही थे, उनका शादी ब्याह नहीं हुआ था, तो आप यहाँ पे टिक करेंगे तो ऐसे ही आपको जानकारी नहीं डालना होगा, वो विकल्प ही हट जाएगा। तो यहाँ पे मैरिड है तो उनके जो भी जीवन साथी हैं उनका नाम लिखेंगे यहाँ पे आधार नंबर के साथ। उसके बाद जन्म तिथि और उनका एज ऑटोमेटिकली यहाँ पे काउंट कर लिया जाएगा। उसके बाद संपर्क का जो है डिटेल्स यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको दे देना है, चूँकि किसी भी समय आपसे संपर्क किया जाए तो इस नंबर और
और ईमेल आईडी से आपसे संपर्क किया जा सके। अब यहाँ पे मृतक के समय मृतक का जो पता है, मतलब कि जो भी उनका मृत्यु हुआ उस समय उनका पता क्या था, इंडिया में था तो इंडिया का सिलेक्शन करेंगे। आउटसाइड इंडिया यानी कि इंडिया से बाहर किस देश में उनका मृत्यु हुआ है वो जानकारी बता सकते हैं। इंडिया में है तो इंडिया सिलेक्शन करके कौन से राज्य में, हो सकता है कि दूसरे किसी राज्य में या फिर जिस भी राज्य में उनका हुआ है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे भरनी होगी, ठीक है। जैसे कि उनका ज़िला क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, विलेज और टाउन बता सकते हैं कि टाउन है कि ग्राम है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पिन कोड डालेंगे। उसके बाद जो भी बिल्डिंग नेम होता है, हाउस नेम होता है, स्ट्रीट नेम होता है, पोस्ट ऑफिस हो गया, ठीक है, इस जानकारी आपको भरना होगा। उसके बाद मृतक का जो अस्थायी पता होता है, यानी कि उनका जन्म क्रम कहाँ हुआ है, अस्थायी पता कहाँ है, वो जानकारी आपको बताना होगा। अगर मृतक के समय मृतक के पते का सामान दोनों सेम है, उनका घर वहीं है और वहीं पर उनका मृत्यु हुआ है, तो यहाँ पे यस कर सकते हैं, वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। नहीं है तो नो करके ये जानकारी आपको भरना होगा। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि प्लेस ऑफ डेथ, उनका मृत्यु कहाँ पे हुआ, घर पे, अस्पताल, संस्था में या फिर अन्य कोई स्थान, तो जो भी आपका कंडीशन है वो कंडीशन को बताएंगे। बाकी मृत्यु के समय मृतक का जो पता है वो कॉपी करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, वही चीज़ यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। बाकी यहाँ पे आपका जो भी रजिस्ट्रेशन यूनिट है वो सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, जिसका सिलेक्शन करेंगे और यहाँ पे सेव एंड ड्राफ्ट के बटन पर क्लिक कर देंगे, चूँकि जो भी आप जानकारी भरेंगे वो सेव हो जाए, ठीक है। मान लीजिए फॉर्म भरते समय किसी प्रकार की समस्या होता है तो कई बार जो है फॉर्म में जो भी जानकारी आप दिए होते हैं वो रिजेक्ट हो जाता है, तो अगर आप इसको सेव कर देंगे तो ड्राफ्ट में सेव रहेगा, फिर आप जहाँ से लॉगिन करेंगे वहाँ से फॉर्म को भर पाएंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी स्टैटिकल इन्फॉर्मेशन है वो आपको फिलअप करना है। सबसे पहले तो ग्राम या शहर जहाँ मृतक का निवासी हो वो आपको एड्रेस बताना है। अगर आपका सेम होगा तो आप यहाँ पे और टिक कर सकते हैं तो सेम हो जाएगा, लेकिन अलग है तो आप अपना जानकारी जो है भरेंगे कि जो भी ग्राम या शहर है जहाँ मृतक का निवास है वो इन्फॉर्मेशन आपको भरना है। फिर यहाँ पे मृतक की जानकारी आपको भरना होगा कि उसका जो है धर्म क्या था, किस धर्म से आता था। फिर यहाँ पे उसका शिक्षा का स्तर क्या था, कहाँ तक वो पढ़े लिखे थे, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन बता देंगे। फिर वो करते क्या थे वो आप यहाँ पे बता देंगे, ठीक है। उसके बाद जो अदर इन्फॉर्मेशन है वो आपको फिलअप करना है कि मृत्यु से पूर्व प्राप्त किसी प्रकार की चिकित्सा का प्रकार है तो आप बता सकते हैं कि संस्थागत है या फिर संस्थान के अलावा अन्य कोई चिकित्सीय देखभाल हुआ था या फिर कोई चिकित्सक देखभाल नहीं है, तो आप देख लेंगे। अगर मान लीजिए किसी प्रकार की मेडिकल अटेंशन आप देंगे तो उसके लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन भी देना पड़ेगा, लेकिन अगर हाँ कोई चिकित्सीय देखभाल में नहीं हुआ है तो आप यहाँ पे नो ही करेंगे। फिर यहाँ पे क्या मृत्यु का कारण चिकित्सीय रूप में प्रमाणित किया गया है, अगर किया गया है तो हाँ करेंगे, नहीं तो इसको नो कर देंगे। उसके बाद बीमारी का नाम या मृत्यु का वास्तविक कारण क्या है वो आपको बतानी होगी। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग अलग आपको जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें कई सारे जो है आपको कारण देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे टाइफाइड हो गया, ठीक है, या फिर सुसाइड उन्होंने किया, या फिर रेबीज उनको हो गया, या फिर किसी प्रकार की उनको मलेरिया हुआ था, लीवर का प्रॉब्लम था, या फिर जेंडिस था, कई सारे जो है फूड पॉइजन था, ठीक है, डायरिया था। इस तरह से देखेंगे तो कई सारे जो है ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो देख लीजिएगा जो भी आपका होगा आप अपने हिसाब से उसको, कैंसर का भी ऑप्शन मिलेगा, अस्थमा का भी ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो जो भी उनका कंडीशन होगा आप यहाँ पे बता सकते हैं। उसके बाद यदि मृतक धूम्रपान या का आदी था तो कितने वर्षों से था, यानी कि अगर वो धूम्रपान करते थे तो आप बता सकते हैं, नहीं तो नहीं करेंगे। यदि किसी रूप से तंबाकू चबाने का आदी था तो कितने वर्षों से था आप बता सकते हैं, नहीं है तो नो करेंगे। और यदि सुपारी पान मसाला सम्मिलित करने हुए चबाने का आदी था तो कितने वर्षों से था वो बता सकते हैं। यदि शराब पीने का आदी था तो कितने वर्षों से था वो जानकारी यहाँ बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो J P G P N G में आपका होगा, अठा आठ एम बी से कम आपका डॉक्यूमेंट होगा जो कि आगे आपको भरना होगा। तो इसको पहले सेव कर लीजिएगा, फिर यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जिसका साइज जो है आठ एम बी से कम होनी चाहिए। J P G P N G P D F में रहेगा, आप इसको इजीली अपलोड कर सकते हैं। सबसे जो पहला डॉक्यूमेंट है एड्रेस प्रूफ के लिए आपको देना होगा, जिसमें देखेंगे तो बहुत सारे जो है डॉक्यूमेंट का लिस्ट दिया गया है। जो भी डॉक्यूमेंट मृतक के पास अवेलेबल है वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे कि आधार कार्ड हम यहाँ पे देंगे और उसका जो भी डिस्क्रिप्शन है आप यहाँ पे चाहें तो लिख सकते हैं। उसका ब्राउज एंड अपलोड के बटन पर क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका डॉक्यूमेंट है ना वहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से आपका जो डॉक्यूमेंट है अपलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डेथ सपोर्टिंग फॉर्म आपको एक भर के जो है यहाँ पे जमा करना होता है, यहाँ पे अपलोड करना होता है, जिसका नाम है फॉर्म फोर ए, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट आपको कहाँ मिलेगा, मान लीजिए इसको आपको भरना होगा, एक प्रकार का फॉर्म होता है। तो फॉर्म का जो लिंक है ना आपको easy to net dot com पे आ, आना होगा। तो आप सर्च कर सकते हैं easy to net dot com, या फिर लिंक हमने नीचे दिया हुआ है। यहाँ पे आपको लिखना है बर्थ, ठीक है, ना ही लिखना है तो सर्च करना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो भी न्यू पोर्टल लॉन्च किया गया है इसका लिंक आपको देखने को मिलेगा। इसमें सभी इन्फॉर्मेशन दी गई है कि आपको जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना है तो किस तरह से बना सकते हैं। यहाँ पे जो है फॉर्म डाउनलोड का एक बटन मिलेगा जिस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है सभी फॉर्म आपको मिल जाता है। जैसे कि मान लीजिए बर्थ रिपोर्ट करना है उसका भी फॉर्म आपको मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे डेथ रिपोर्ट का भी फॉर्म आपको देखने को मिल जाता है। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक फॉर्म फोर ए मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है
यही फॉर्म नंबर फोर ए है, जो कि आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि यही जो फॉर्म है ना आपसे भर के मांगे जा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें जो भी इन्फॉर्मेशन है आपको भरना होगा कि उनका नाम हो गया, उनका जो भी वाइफ फिर डॉटर जिनके हैं उनके रेसिडेंट हो गया, ठीक है, ये चीज़ें भरना होगा। फिर यहाँ पे जो भी नेम ऑफ डिक्लेस है वो आपको भरना होगा, मतलब पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको डालनी होगी कि डेथ का कॉज क्या था, जो भी डेथ अप्रोक्स है वो आपको यहाँ पे भरनी होगी और भर के इसको जो है सिग्नेचर वगैरह अगर आपको करवानी होगी। जो भी मेडिकल कोई प्रैक्टिशनर हो सकता है या फिर कोई मेडिकल अटेंडेंट हो सकता है या फिर कोई रजिस्ट्रेशन नंबर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे डॉक्टर से जो है आपको ये वाला वेरिफिकेशन करवाना होगा।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको बता दिया किस तरह से जो है फॉर्म को भरना है। फॉर्म को भरने के बाद जो भी आपका रजिस्ट्रेशन यूनिट है यानी कि रजिस्ट्रार है उनके पास आपका डिटेल्स सेंड कर दिया जाएगा, वहाँ से वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन होने के बाद आपका जो डॉक्यूमेंट है अप्रूव कर दिया जाएगा, आपका सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाएगा, जिससे आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर अपना जो भी रजिस्ट्रेशन यूनिट है वहाँ से भी आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। अभी थोड़ा सा नया पोर्टल है तो हो सकता है कि आपको पेमेंट करने में या फिर पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है तो वहाँ पे पेमेंट करने में कुछ प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि मैंने जब जन्म प्रमाण पत्र का वीडियो बनाया था तो उसमें पेमेंट जो है नहीं हो रहा था, ठीक है। तो हो सकता है कि इसमें भी आपका पेमेंट में इशू है, तो थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि नए पोर्टल है, नए पोर्टल में थोड़ा सा समस्या आती ही रहती है, ठीक है। बाकी मैंने सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।